Hello friends, welcome back my YouTube channel MS Maths, जहां मैं अपलोड करता हूं BSc मैथमेटिक्स एंड फिजिक्स से रिलेटेड वीडियो लेक्चर्स। इस वीडियो में बात करने वाले हम यहाँ पे beta ray spectrum and spectrometer. तो बीटा रे का spectrum कैसा होता है जब बीटा डीके होता है तो, और हम यहाँ पे इसका Spectrometer जो होता है इसका spectrum कैसे हमको मिलता है वो हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। इससे पहले हमने अल्फा रे के जो spectrum और उनके जो प्रॉपर्टीज है, Geiger Nuttall law, Geiger law, वो सारा हमने डिस्कस किया है। आप हमारे प्रीवियस वीडियो में जाके देख सकते हैं। यहाँ पर हम बात कर रहे हैं इस टॉपिक में अल्फा नहीं सॉरी बीटा डीके जो हो रहा है उसके बारे में। तो बीटा डीके बेसिकली जब हम बात करते हैं बीटा डीके, बीटा पार्टिकल्स जो होते हैं दो टाइप के पार्टिकल्स होते हैं। तो beta particles are electron and positron. ये बीटा पार्टिकल्स नेगेटिव होता है तो इलेक्ट्रॉन होता है बेसिकली, और एक होता है यहाँ पे पोजिट्रॉन जिसको हम बीटा प्लस से डिनोट करते हैं, which are emitted by the radioactive material. ये रेडियो एक्टिव मटेरियल से इमिट होते हैं। These particle are charged particle. Alpha particle जो होता है पॉजिटिवली चार्ज्ड होता है, बीटा पार्टिकल पॉजिटिव नेगेटिव दोनों टाइप का होता है। So these are affected by the like electric field and magnetic field. इन पे इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड दोनों का यहाँ पे uh, जो है वो इफेक्ट होता है। So their ionization power is low as compare to the alpha particle. Alpha particle जो होता है पॉजिटिवली चार्ज होता है, लेकिन यहाँ पे नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों होने के कारण इनका जो आयनाइजेशन पावर होता है, आयनन क्षमता जिसको कहते हैं, वो यहाँ पे कम होती है। It is due to their small size. ये बहुत साइज में छोटे होते हैं, हल्के होते हैं, और अल्फा पार्टिकल जो होते हैं वो भारी होते हैं, ठीक है। एंड यहाँ पे हम बात करते हैं जो इनका यहाँ पे लाइक पेनिट्रेशन पावर होता है, ठीक है, वो इनका क्या होता है, like as compare to as compare to the alpha particle, वो इनमें ज्यादा होता है, ठीक है। And the electrons are electrons and positrons are formed, जिसमें जो पार्टिकल्स बनते हैं, इलेक्ट्रॉन कब बनता है? जब न्यूट्रॉन टूटता है। न्यूट्रॉन का आगे जब न्यूट्रॉन आगे प्रोटॉन में, में कन्वर्ट होता है तो वहां से इलेक्ट्रॉन निकलता है, इसको हम कहते हैं minus beta decay. And proton जो होता है वो जब ब्रेक होता है तो वो न्यूट्रॉन और एक पॉजिट्रॉन में होता है, इसको हम कहते हैं plus beta, beta plus decay, ठीक है। इस टाइप से इनका यहाँ पे फॉर्मेशन होता है। And during the beta decay isobar forms होते हैं। आइसोबार जो होते हैं वो यहाँ पे फॉर्म्स होते हैं जिनका एटॉमिक मास जो होता है वो सेम होता है, ठीक है। आइसोबार कैसे फॉर्म होता है? फॉर एग्जांपल अगर हम बात करते हैं कि ये आपके पास में एक्स ए टाइप का कोई यहाँ पे एटम है, न्यूक्लियस है, और ये न्यूक्लियस आगे जाके यहाँ पे वाई में कन्वर्ट हो रहा है। मैं बीटा प्लस डीके की बात कर रहा हूँ, और यहाँ से अगर एक इलेक्ट्रॉन बाहर निकलता है यानी कि ई जीरो माइनस वन, तो क्या होता है, जेड में एक प्लस हो जाता है और यहाँ से ए बनता है। तो क्या हो रहा है, आइसोबार्स यहाँ पे बन रहा है इसका, ठीक है, जिसका एटॉमिक मास सेम है, एटॉमिक नंबर क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। सिमिलरली बीटा प्लस जो होता है उसके अंदर भी आइसोबार बनता है। यहाँ पर अगर जेड ए टाइप का है और यहाँ से वाई बनता है तो अगर बीटा प्लस यानी कि इसको बेसिकली ई जीरो प्लस लिखा जाता है, ई जीरो प्लस वन लिखा जाता है, दिस बेसिकली दिस इज ये इलेक्ट्रॉन है और ये यहाँ पे पॉजिट्रॉन होता है। तो ये क्या होता है, जेड माइनस वन उससे एक कम हो जाता है, ए में कोई चेंज नहीं आता है इसके अंदर। तो ऐसे क्या होता है, इनका आइसोबार्स का यहाँ पे फॉर्मेशन होता है। When the spectrum of beta particle was analyzed with magnetic spectrometer, तो उन, उस केस में आपको इसका एनर्जी के साथ में जो ग्राफ इंटेंसिटी जो मिलती है बेसिकली वो कैसे मिलती है, यहाँ पे एनर्जी और इंटेंसिटी का जो ग्राफ होता है वो यहाँ पे मिलता है, वो हम यहाँ पे देखेंगे। The beta particle are emitted with all possible energy ranges ranging in minimum to maximum. इसमें सारी मिनिमम से लेके मैक्सिमम तक की सारी जो इसके अंदर रेंजेस यहाँ पे प्रेजेंट होती है। अब इसका जो इंटेंसिटी कर्व मिलता है वो कुछ इस टाइप का इंटेंसिटी कर्व मिलता है। पहले वो मैक्सिमम होता है और फिर यहाँ से मिनिमम होता जाता है, ठीक है। एक बार मैक्सिमम आपको यहाँ पे बीच में इंटेंसिटी जो होती है सबसे ज्यादा मिलती है, ये इंटेंसिटी और ये एनर्जी के साथ में जो जो उसकी एनर्जी बढ़ेगी वैसे उसकी कम हो जाएगी। इसको हम कहते हैं ई मिनिमम, ये मिनिमम होता है एनर्जी यहाँ पे, और यहाँ पे एनर्जी मैक्सिमम दी जाती है, लेकिन मिडल में जब रहता है तो उस केस में इसकी इंटेंसिटी मैक्सिमम होती है। मिनिमम और मैं जो है मैक्सिमम पे एनर्जी अप्रॉक्स इक्वल ही रहती है, ठीक है। Continuous spectrum, this is, this is known as continuous, ये जो होता है इसको हम कहते हैं continuous spectrum of beta particle. Beta particles का कंटिन्यूअस spectrum आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। If there exist energy level in the nucleus, अगर न्यूक्लियस के अंदर एनर्जी लेवल्स प्रेजेंट होते, then before and after the emission of beta particle the nucleus should be in the definite nuclear state. तो कोई ना कोई एक बीटा पार्टिकल जब उसमें से इमिट होता है, एमिशन होता, तो न्यूक्लियर एक पर्टिकुलर स्टेट में होता, ठीक है। And the difference of the energies of the two state should be equal to energy. वहां पे बीटा पार्टिकल के एनर्जी के इक्वल उनका डिफरेंस होना चाहिए था। जैसे इलेक्ट्रॉन ऑर्बिट के अंदर इलेक्ट्रॉन्स का एनर्जी स्टेट्स में जो होता है उनका डिफरेंस जो होता है वो एनर्जी इलेक्ट्रॉन के एनर्जी पे डिपेंड करता है, और अगर न्यूक्लियस में अगर ऑर्बिट्स, अ, लाइक इस टाइप के लेवल्स होते हैं, एनर्जी स्टेट्स जिनमें होते हैं, तो न्यूक्लियस डेफिनेट में रहता और वो बीटा पार्टिकल की एनर्जी पे डिपेंड करता। And the spectrum must be directed, uh, spectrum must be, uh, discrete. सबका spectrum अलग-अलग मिलता, बट द, बट यहाँ पे spectrum कंटिन्यूस होता, ठीक है। spectrum सबका अलग-अलग मिलता लेकिन spectrum सबका कंटिन्यूस होता। Now so the emission of the beta particle from the nucleus cannot be explained on the basis of the above equation. इस इन दोनों इक्वेशन से हम क्या कर सकते हैं, इसको ऐसे एक्सप्लेन नहीं कर सकते। तो बेसिकली हमको यहाँ पे न्यूट्रिनो हाइपोथेसिस ऑफ फर्मी, अ, जो थ्योरी है उसके बारे में समझना पड़ता है। तो बात करते हैं यहाँ पे इसके बारे में। In order to explain the beta decay, Fermi use the neutrino hypothesis. Fermi scientist का नाम है, उन्होंने न्यूट्रिनो हाइपोथेसिस दिया, उसके थ्रू इन्होंने समझा कैसे। देखो, the neutrino hypothesis was given by the Pauli.
फर्मी जो है वो पाउली, इन्होंने पाउली ने ये दिया था। तो ये क्या कहता है कि according to Pauli the beta emission is always, beta emission is always accompanied by, accompanied by the emission of a new particle called a neutrino. वहां से एक, उसमें एक और इमिशन होता है पार्टिकल का, वो होता है neutrino. This particle is neutral particle, its spin is half, so it is a fermion. क्योंकि जब हम बात करते हैं बेसिकली इसको फर्मी लेवल कहा जाता है। पार्टिकल्स मेजर तीन प्रकार के होते हैं, उसमें एक आता है फर्मियन। फर्मियन पार्टिकल का टाइप होता है जिसका हाफ स्पिन होता है और न्यूट्रल होता है, वे फर्मियंस में जाते हैं, इसलिए ये फर्मियंस कहलाता है। It obey the Fermi Dirac statistics rule जो होता है, ये फर्मी डिराक को, फर्मी डिराक जो है उसको ये फॉलो करता है। Its mass is negligible as compare to electron. Electron के कंपेयर में बहुत हल्का होता है और बहुत कम टाइम के लिए ये होता है। Fermi use, uses the concept of emission of neutrino along with beta particle to explain the continuous spectrum. उन्होंने न्यूट्रिनो की हेल्प से इसके कंटिन्यूस स्पेक्ट्रम को समझने की कोशिश की। And the distribution of energy available in the transition, it is based on the law of change. Change law of change पे बेस्ड होता है, so that the emission of beta particle of the nucleus will take place according to following equation. कुछ इक्वेशन उन्होंने दी, उसके बारे में बात करते हैं कि जो बीटा इमिशन यहाँ से होता है वो बेसिकली जेड ए, ये आपके पास में न्यूक्लियस है, और यहाँ से जब यहाँ से इलेक्ट्रॉन बाहर निकलता है तो उस केस में जेड प्लस वन होता है और यहाँ पे ये ए ही रहता है। अब देखो इसके साथ में एक एंटी न्यूट्रिनो बाहर आता है, this is known as anti neutrino, anti neutrino beta minus D K के अंदर एंटी न्यूट्रिनो निकलता है। सिमिलरली यहाँ पे हम बात करते हैं और बीटा अगर प्लस डी के होता है यहाँ पे तो उस केस के अंदर ये होता है ए, ये होता है Z minus one plus electron minus one का प्लस वन, यहाँ से न्यूट्रिनो पार्टिकल निकलता है और ये कब होता है बीटा प्लस डी के के अंदर। तो this is all about the beta decay and the energy shown between the beta particle is the neutrino. ये एनर्जी यहाँ पे रैंडम होती है, एट रैंडम यहाँ पे एनर्जी शो की गई, ठीक है। तो ये जो चीज़ है यहाँ पे बेसिकली, अ, जो है यहाँ पे, अ, बीटा पार्टिकल के, अ, जो इमिशन को, स्पेक्ट्रम को बिल्कुल इजीली समझाते हैं न्यूट्रिनो और एंटी न्यूट्रिनो के कॉन्सेप्ट पे। न्यूट्रिनो और एंटी न्यूट्रिनो दोनों फर्मी होता है एक दूसरे के, यहाँ पे ये इसका एंटी पार्टिकल होता है, एंटी न्यूट्रिनो। ओके, नाउ अब बात करते हैं यहाँ पे beta-ray spectrum के बारे में। Beta-ray spectrum क्या है? स्पेक्ट-, अ, Spectrometer, सॉरी स्पेक्ट्रम तो हमने पढ़ा, Spectrometer. हम बात करते हैं कि जब हम इसका एनर्जी ग्राफ बनाते हैं तो ये कुछ इस टाइप का आता है, पहले ये बढ़ता है और फिर ये कम होता है, मिनिमम दोनों जगह लगभग सेम होता है, मतलब मिडल के अंदर इंटेंसिटी बहुत ज्यादा होती है, ये हमने देखा, तो इसको हम Spectrometer के थ्रू समझेंगे। It is the instrument with the help of which we can study the beta particle. In this instrument there is a beta particle source लगा होता है and this source is in the form of a thin wire coated beta active material. आपको समझाता हूं कैसे होता है। ये यहाँ पे एक जो होता है इस टाइप का ये एक इंस्ट्रूमेंटल सेटअप होता है, इसके अंदर यहाँ पे beta particles, beta particle source यहाँ पे रखा जाता है। और ये सोर्स होता क्या है, वायर होता है, और ये वायर होता है और बेसिकली ये कोटेड होता है। कोटेड होने का उसके ऊपर उसको उसका उसका लेप किया जाता है, कोटेड होता है। Basically this is the coated by beta active material, beta active material से कोटेड होता है। अब जब यहाँ से वायर लगा होता है, वायर इसके नीचे होता है बेसिकली, ये ऐसे दो यहाँ पे लगे होते हैं, ये यहाँ पे इनको कहते हैं सील्डिंग। सील्डिंग मतलब जहाँ से वो बाहर नहीं आ सके, एक ही डायरेक्शन में जा सके। ये इसके नीचे की तरफ होता है, ठीक है, इसके नीचे की तरफ एक वायर की फॉर्म में लगा होता है जहाँ से बीटा पार्टिकल इमिट होंगे, ठीक है। एक वायर होता है बेसिकली जिसपे बीटा एक्टिव मटेरियल लगा होता है और वहाँ से बीटा पार्टिकल इमिट होता है। अब यहाँ से जब इमिट होता है एंड then ये कह रहा है कि above the source there is external slit, the length of the source wire extended along the slit, and यहाँ पे जो होता है मैग्नेटिक फील्ड लगाया जाता है। The beta particle emerging from the slit, इस स्लिट से बाहर निकलते हैं, यहाँ पे एक स्लिट लगाया जाता है इस टाइप से ताकि वो बाहर निकले, और जब बाहर निकलते हैं यहाँ से तो इन that case एक ट्रांसवर्स मैग्नेटिक फील्ड यहाँ लगाया जाता है। तो ट्रांसवर्स मैग्नेटिक फील्ड, ठीक है, ट्रांसवर्स मैग्नेटिक फील्ड लगाया जाता है, ट्रांसवर्स मैग्नेटिक फील्ड इससे कि क्या हो, वो सारे पार्टिकल्स एक ही डायरेक्शन में circular due to Lorentz force, यहाँ पे लॉरेंज फोर्स लगता है इनके ऊपर। और ये फोटोग्राफिक प्लेट है, दिस इज फोटोग्राफिक प्लेट, और इस फोटोग्राफिक प्लेट के ऊपर क्या होता है, यहाँ से जो भी बीटा पार्टिकल आएँगे वो एक सर्कुलर फॉर्म में, इस टाइप के सर्कुलर फॉर्म में क्या होंगे, यहाँ से इधर आएँगे और इसके ऊपर चलेंगे, ये ऐसे। तो एक सर्कुलर पाथ जो इनको प्रदान करता है वो कौन है, यहाँ से बीटा पार्ट, ये इसका ट्रांसवर्स मैग्नेटिक फील्ड। अब जब यहाँ पे ऐसा होता है तो यहाँ पे इंटेंसिटी बनती है, ये ऐसी इंटेंसिटी आपको देखने को मिलती है। साइड में जो होती है वो इंटेंसिटी कम होती है, ऐसे लाइंस बनती है, बहुत सारी ऐसे लाइंस बनती है, ठीक है, ये इंटेंसिटी। लेकिन मिडल के अंदर थोड़ी थोड़ी और बढ़ने लगती है, फिर और बढ़ती है, फिर और गहरी होती है, फिर वापस इधर जो है वो बहुत कम इंटेंसिटी पाई जाती है, ठीक है, इंटेंसिटी कम होती है क्योंकि इधर एनर्जी कम थी। और एकदम जस्ट मिडल के अंदर क्या होता है, एनर्जी बहुत ज़्यादा हो जाती है, यहाँ पे इंटेंसिटी एकदम हाई इंटेंसिटी होती है। ये ऐसी आपको लाइंस मिलती है और यहाँ पे जो इंटेंसिटी होती है वो हाई इंटेंसिटी होती है, ये ऐसा आपको हाई इंटेंसिटी देखने को मिलती है। मतलब ये जो तीन चार लाइन जो है मिडल के अंदर, ये क्या शो करती है, हाई इंटेंसिटी।
high intensity. Okay, so ये पूरा सिस्टम होता है बीटा। अब यहाँ पे देखो लेड का यहाँ पे एक सील्डिंग लगाया जाता है। ये क्या है, लेड का एक सील्डिंग लगाया जाता है in order to protect the photographic plate. यहाँ से निकल के कोई पार्टिकल इस पे अटैक ना कर ले, या फिर कहीं और से इसके अंदर से निकल के विदाउट मैग्नेटिक फील्ड वो जाके वहाँ नहीं टकराए, ताकि कोई जो स्पेक्ट्रम आपको मिल रहा है वो अच्छे से। इसलिए आपको एक सील्डिंग, एक, एक प्रोटेक्शन वहाँ पे दिया गया है in order to protect the photographic plate from the direct incident. Direct incident नहीं होना चाहिए, वो मैग्नेटिक फील्ड के थ्रू ही जाना चाहिए। स्क्रीनिंग इफेक्ट जो फिर सील्डिंग होता है, shielding screening effect, shielding effect को रोकने के लिए उसका काम करता है। सील्डिंग लगाया जाता है जो कि लेड का बना होता है। लेड जो क्या करता है उसको एब्जॉर्ब, लेड बहुत स्टेबल होता है। लेड क्या करता है, जो भी पार्टिकल्स होते हैं उनको यहाँ पे एब्जॉर्ब कर लेता है, क्योंकि न्यूक्लियस जो होता है वो ऑलवेज कोशिश करता है कि इन टाइप के जितने पार्टिकल्स को एब्जॉर्ब करना। तो ये सारे एब्जॉर्ब होते हैं न्यूक्लियस के द्वारा, और लेड सबसे स्टेबल होता है, इसलिए क्या होता है कि उसको एब्जॉर्ब कर लेता है। एंड लॉरेंज जो फोर्स लगता है उसके कारण यहाँ पे क्या होता है, सर्कुलर पाथ इसका बनता है ड्यू टू मैग्नेटिक। अब जब लॉरेंज फोर्स की बात आई गई है तो हम इसके लिए जो, आ, लाइक, आ, वैल्यू है उसके बारे में बात करते हैं। जो रेडियस यहाँ पे आपको मिलती है इस सर्कल की वो कितनी होगी, तो लॉरेंज फोर्स क्या होता है, क्यू वी बी होता है, जहाँ पे वी जो होता है that is the velocity of alpha part beta particle, and Q जो है वो उसका चार्ज हो जाएगा, basically charge of beta particle जो कि ई के इक्वल होता है। बी यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड हो जाएगा जो कि ट्रांसवर्स डायरेक्शन में लग रहा है। एंड हम यहाँ पे बात कर रहे हैं फोर्स जो लगता है चार्ज पार्टिकल के ऊपर, that is basically F is equals to M V square. Centrifugal force जो है ये बेसिकली जब सेंटर में चलता है सेंट्रीफ्यूगल फोर्स भी उसके ऊपर लगेगा। ये लॉरेंज फोर्स है, ये सेंट्रीफ्यूगल फोर्स है, ठीक है। लॉरेंज फोर्स, लॉरेंज फोर्स और सेंट्रीफ्यूगल फोर्स यहाँ पे इक्वल हो जाते हैं, ठीक है। आर जो है वो उसका क्या हो जाएगा, R basically radius, radius of circular path, तो जो सर्कुलर पाथ यहाँ पे बनता है उसका रेडियस हो जाएगा। ओके, नाउ यहाँ पे क्या होता है, एम जो है वो उसका क्या हो जाएगा, mass, mass of beta particle, mass of beta particle. Then ये लॉरेंज फोर्स और सेंट्रीफ्यूगल फोर्स इक्वल है, तो क्या हो जाएगा, Q V B is equals to M V square upon R. यहाँ से अगर मैं रेडियस फाइंड करता हूँ तो ये हो जाएगा एम वी, वी से V cancel upon Q upon B. Basically radius जो है वो उसकी वेलोसिटी पे डिपेंड करती है, जितनी ज्यादा वेलोसिटी होगी उतना उसका रेडियस बड़ा होगा, उतना पार्टिकल दूर जाके गिरेगा। वेलोसिटी जिसकी ज्यादा हुई, मान लो ये सबसे ज्यादा वेलोसिटी इसकी है, तो ये यहाँ जाके यहाँ आ जाएगा, सबसे दूर जाके वो गिरेगा और वहाँ पे अपनी लाइन इंटेंसिटी बनेगी, उसकी बनेगी। ओके, एंड बेसिकली यहाँ पर हम क्या कह सकते हैं, वी जो होता है वो क्या होता है, रूट टू एम ई होता है। इसका मतलब आर क्या हो जाएगा, ई के रूट के प्रोपोर्शनल हो जाएगा। बेसिकली ये क्या है, उसकी काइनेटिक एनर्जी है, जितनी काइनेटिक एनर्जी होगी उसका स्क्वायर रूट प्रोपोर्शनल उसके बाद जाके उसकी रेडियस बढ़ेगी। तो this is ये पूरा हमने यहाँ पे Spectrometer के बारे में बात किया, ये Spectrometer में पूरा होता है। ये this is the like basically concept of spectrometer and beta spectrum. I hope आपको पूरा टॉपिक अच्छे से क्लियर हो गया होगा। So thanks for watching my video, keep watching MS Maths and इसी टाइप के फॉर मोर वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you, bye bye.